हेलो एंड वेलकम दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे और खुश भी होंगे। चलो शुरू करते हैं आज के एनालिसिस। एनालिसिस शुरू करने से पहले बता दूं कि जैसे कि मैंने बोला था कि यहाँ से हमें करेक्शन देखने को मिलेगा, तो वैसा ही मार्केट रिएक्ट कर रही है। अब स्लोली एंड स्टेडीली रिएक्ट कर रही है, मोमेंटम में बहुत ज़्यादा नहीं चल रही है। एक मोमेंटम आ रहा है फिर पोज कर रही है, रिवर्स कर रही है, फिर मोमेंटम आ रहा है। तो आज ऐसा रहा और कल इतना खास मोमेंटम था नहीं, तो मार्केट कुछ ऐसा ही चल रही है। अगर मैं 15 मिनट पे देखता हूँ तो 15 मिनट पे अगर आप देखोगे तो मार्केट सुबह खुलते ही गिर गई, ठीक है। यहाँ पे हमने एक ट्रेड भी एग्जीक्यूट किया था जब लाइव मार्केट में मैं लाइव आया था, तो मैंने आ, मैंने आपके सामने करके दिखाया था। यहाँ से एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया था जिसमें हमारा टारगेट अचीव हो गया था, ठीक है। तो बट हाँ, मैं पहले निकल गया था ट्रेड में। रीज़न ये था कि थीटा डी के बहुत ज़्यादा हो रहा था, अदरवाइज़ हमारा टारगेट अचीव हो गया था जो मैंने बोला था कि यहाँ से टारगेट हमें ज़रूर मिलेगा। और जब मैंने लाइव ट्रेडिंग क्लोज की थी, मैं जाते जाते बोल के गया था कि हमें यहाँ से एक रिवर्स ज़रूर देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये सपोर्ट लाइन है, ठीक है, मतलब ये एक मेजर सपोर्ट है। तो यहाँ से एक रिवर्स आया, बट जाते जाते मार्केट ने सपोर्ट को ब्रेक किया और डाउन साइड क्लोजिंग दी, ठीक है। तो अब आगे क्या, अब आगे क्या क्या, अब देखो ये गैप जिसकी मैं बात कर ही रहा था, मैं कह रहा था मैं कि ये गैप ज़रूर फिल होगा क्योंकि ये गैप काफ़ी बड़ा बन गया था, ठीक है। और जब बड़ा गैप बनता है तो मार्केट एक बार रिट्रेस करके गैप फिल करके दोबारा जो है मोमेंटम पकड़ती है, मैक्सिमम ऑफ द टाइम यही होता है। तो अभी देखो इसने ऑलमोस्ट थोड़ा सा गैप तो क्लियर जो है क्लोज कर दिया है। यहाँ से एक गैप क्लोज होगा, मैं मानता हूँ एक रिवर्स आएगा। अब ये जो सपोर्ट था ये रेजिस्टेंस का काम करने वाला है, तो अगर यहाँ से रिजेक्ट होके यहाँ इस ट्रेंड लाइन के पास चला जाए तो ऐसा भी हो सकता है, या फिर एक बार यहाँ से रिजेक्ट होके यहाँ एक कप एंड हैंडल पैटर्न बना के ब्रेकआउट दे दे, देन हो सकता है फर्दर कंटिन्यूएशन आ जाए और जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा सोलह हज़ार साढ़े सात सौ ही रहने वाला है, ठीक है। तो ऐसा मार्केट रिएक्ट कर सकती है। इन दो वेज से मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मार्केट इस तरीके से कुछ रिएक्ट करेगी। और अगर कल को ज़्यादा गैप डाउन खुल जाता है तो बहुत एग्रेसिव शॉर्ट करने की हम नहीं ट्राई करेंगे, ठीक है। छोटा सा ही अगर करना भी होगा तो स्कैल्पिंग यानी लाइव मार्केट में जो भी होगा मैं वो आपको दिखाई देता हूँ, ठीक है। तो कल लाइव मार्केट में वो देख लेंगे कि किस तरीके से हमें एग्जीक्यूट करना है लाइव में। बट फिलहाल हमारे लिए अभी एक रेजिस्टेंस का काम करने वाला है सोलह हज़ार पाँच सौ, और जो एक मेजर मेजर रेजिस्टेंस बन गई है फिलहाल के लिए वो बन गई है सोलह हज़ार साढ़े सात सौ। तो ये दो रेजिस्टेंस का हम ऊपर साइड में ध्यान रखेंगे। डाउन साइड में वही जो मैं बात कर रहा था कि सोलह हज़ार साढ़े तीन सौ, तीन सौ चालीस से तीन सौ पचास का एक सपोर्ट जोन है, अगर वहाँ से रिवर्स कर जाए तो बहुत बढ़िया, अगर वो ब्रेक होता है तो डेफिनेटली मार्केट एक बार इस ट्रेंड लाइन को ज़रूर टच करेगी। हाँ अगर ये ट्रेंड लाइन को टच करके रिवर्स कर जाए द बेस्ट है, ठीक है, वो तो अच्छा सिनेरियो, चांसेस वैसे इसी के ज़्यादा मानता हूँ मैं, अभी भी मैं फ़िलहाल तो बुलिश हूँ मार्केट के ऊपर, ठीक है। अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गई तो देन अगेन हो सकता है कि हमें जो अगेन जो एक डाउन ट्रेंड चल रहा था ओवरऑल, वो डाउन ट्रेंड अगेन यहाँ से स्टार्ट हो जाए, तो कुछ भी हो सकता है। बट हम, मैं फ़िलहाल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा कि ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो, ठीक है। फ़िलहाल मैं एक बार साढ़े सत्रह हज़ार तक के लेवल एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, उसके बाद करेक्शन आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तब तक का मैं एक बार एक्सपेक्टेशन कर रहा हूँ कि मार्केट इतना भाग सकती है, तो इन लेवल्स को ज़रूर ध्यान रखेंगे। सोलह हज़ार साढ़े सात सौ, सोलह हज़ार पाँच सौ अपर साइड में रेजिस्टेंस का काम करने वाले हैं। उससे पहले हाँ ये एक, ये भी एक रेजिस्टेंस का काम करेंगे, यानी सोलह हज़ार छः सौ अस्सी या नब्बे के अराउंड का एक रेजिस्टेंस रहेगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ से स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन आया था बिल्कुल वी शेप का, तो डेफिनेटली ये भी एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का ही काम करेगा उससे सोलह हज़ार साढ़े सात सौ से पहले, ठीक है। अगर मैं छोटा स्टॉप लॉस की बात करूँ जो शॉर्ट करके चलना चाहते हैं उनके लिए, ठीक है, सोलह हज़ार पाँच सौ पचहत्तर इस लेवल को भी ध्यान रखेंगे क्योंकि यहीं से आज रिजेक्शन आया है। पहले सपोर्ट का काम किया था, अभी ये रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा, ये भी रेजिस्टेंस की, तो सोलह हज़ार पाँच सौ, पाँच सौ पचहत्तर, छः सौ अस्सी, सात सौ पचास, ये छोटे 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 रेजिस्टेंस चलते रहेंगे निफ्टी के अंदर। डाउन साइड में बिल्कुल सीधा सा मुंह खुला हुआ है निफ्टी का साढ़े तीन सौ तक का, तो हमें डेफिनेटली एक साढ़े तीन सौ तक का यानी लगभग यहाँ से एक सौ बीस पॉइंट का करेक्शन आराम से देखने को मिल सकता है कॉन्टीन्यूस वे में, ठीक है। वहीं पे अगर यहाँ से रिजेक्ट होके स्ट्रोंगली डाउन साइड ब्रेक कर जाता है तो ये ट्रेंड लाइन हमें मिल सकती है। और अगर ये साढ़े तीन सौ का लेवल एक बार ब्रेक हो गया तो बहुत मोमेंटम के साथ मार्केट एक बार ट्रेंड लाइन तक जा सकती है, ऐसा चांसेस मैं मानता हूँ निफ्टी के अंदर स्पेशली। तो इन लेवल्स को आप ज़रूर ध्यान रखोगे, ठीक है। आई होप आपको ये लेवल्स समझ आ गए होंगे। अगर कोई डाउट है फिर भी आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो। एक और चीज़, ठीक है, अगर आपको ये सीरीज अच्छी लग रही है तो देखो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो दोस्तों। लाइक बटन ही तो प्रेस करना है यार, कौन सा मैं पैसे नहीं मांगता, कुछ नहीं मांगता, बस देखते देखते लाइक बटन प्रेस करना, उसमें कोई ज़्यादा जोर तो लगने वाला नहीं है, ठीक है। तो लाइक बटन प्रेस करने में इतना मत सोचा करो कि करूँ या नहीं करूँ, आलस मत किया करो, ठीक है। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो बैंक निफ्टी का अगर देखोगे तो बैंक निफ्टी में भी मैं मानता हूँ, लेकिन बैंक निफ्टी में देखो गैप जो था बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं था और वो ऑलमोस्ट फिल भी हो चुका था। तो अगर बैंक निफ्टी में मोमेंटम अप साइड की शुरू होती है तो बैंक निफ्टी में ही पहले शुरू होगी, क्योंकि इसने 2000 पॉइंट का कॉन्टीन्यूअस एक रैली दिखाई थी, तो इसीलिए यहाँ पे करेक्शन आई है, ठीक है। हायर साइड से लगभग इसका करेक्शन हो गया, 1600 पॉइंट का करेक्शन हो चुका है लगभग, ठीक है। तो लगभग लगभग हाँ 1600 पॉइंट का करेक्शन हो चुका है, हो सकता है 500-700 पॉइंट का और करेक्शन हमें देखने को मिले। उसके बाद मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि यहाँ से एक रिवर्स दोबारा हम देखने को मिल सकता है। तो अभी मेजर सपोर्ट का जो काम करने वाला है वो कौन सा है, पैंतीस हज़ार नौ सौ, यानी लगभग छत्तीस हज़ार का लेवल है। यहाँ से चार सौ पाँच, चार सौ, साढ़े चार सौ पॉइंट, चार सौ, पाँच सौ पॉइंट का जो है डाउन साइड हमें और दिख सकता है। उसके बाद मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि बैंक निफ्टी अच्छे से अपसाइड मूव कंटिन्यू दोबारा कर देना चाहिए, ठीक है। अगर बैंक निफ्टी अपनी कंटिन्यूएशन या जो मोमेंटम है अपसाइड की कंटिन्यूएशन दिखाता है तो उसके लिए कंटिन्यूएशन ये रहना बहुत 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 ज़रूरी है, ठीक है। तो इन लेवल्स का हम ध्यान रखेंगे। फिलहाल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करेगा छत्तीस हज़ार खुद ही, ठीक है, क्योंकि वो साइकोलॉजिकल लेवल है तो डेफिनेटली वहाँ पे ओपन इंटरेस्ट अच्छा खासा बिल्टअप है, ठीक है। तो छत्तीस हज़ार और छत्तीस हज़ार ब्रेक होने के बाद सौ पॉइंट डाउन जा सकता है, नौ सौ दस तक लगभग नब्बे पॉइंट, ठीक है। उसके बाद शायद हमें रिट्रेसमेंट मिल जाए। तो ये लेवल्स को ज़रूर ध्यान रखेंगे, इन सपोर्ट्स लेवल को हम ज़रूर ध्यान रखेंगे, इनको इग्नोर नहीं करना है, ठीक है। तो ये सपोर्ट लेवल है। हाँ, अगर देखोगे तो बैंक निफ्टी आज ये भी डाउन, मतलब खुलते ही करेक्शन आया, सेम स्ट्रक्चर रही, बट कल अगर कल की मैं कंपैरिजन करूँ तो बैंक निफ्टी में ज़्यादा मूव आया था। तो यानी जब अपसाइड में मूव कर रहा है तो बैंक निफ्टी ज़्यादा मूव दिखा रहा है, तो इसीलिए बैंक निफ्टी पे हम ध्यान रखेंगे। अगर अपसाइड में ट्रेड, हमें ट्रेड उठानी होगी तो बैंक निफ्टी पे ज़्यादा हम ध्यान रखेंगे, ठीक है। बाकी मोमेंटम मुझे लग रहा है बैंक निफ्टी के अंदर ज़्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इन्फोसिस की, क्योंकि आईटी सेक्टर फर्दर वीक हुआ है दोबारा, तो अब मैं बहुत ज़्यादा भी वीकनेस एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। वहाँ पे मैंने, यहीं पे मैंने इन्फोसिस को सेलेक्ट किया है, इसका रीज़न मैं बता देता हूँ। इन्फोसिस आज खुलते ही काफ़ी अच्छा गिरा, फिर स्लोली एंड स्टेडली डाउन गया, ठीक है। ये स्लोली एंड स्टेडली डाउन जाना भी क्या बताता है कि, कि अब जो नेक्स्ट मूव आएगा वो बहुत ज़्यादा हो सकता है, बहुत ज़्यादा मूव में ना रहे, क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं बुल्स लोग खरीद रहे हैं इस करेक्शन पे, ठीक है। तो इसलिए इसमें सिर्फ Intraday ट्रेड ही बन रही है। मैं मानता हूँ कि ये जो ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ की हुई है, यहाँ तक का एक बार करेक्शन देखने को मिल सकता है। तो अगर आपको ट्रेड भी एग्जीक्यूट करना है तो इस लेवल तक का ही एग्जीक्यूट करना, यहाँ पे जो भी आपका प्रॉफिट होगा एक बार शॉर्ट साइड का वो बुक कर लेना, ठीक है। उसके बाद अगर कंटिन्यूएशन मिलती है तब दोबारा ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे हम, ठीक है। अदरवाइज मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि यहाँ से हमें फर्दर अपसाइड मूव देखने को मिल सकता है, chances are very very much high. तो शॉर्ट साइड का एक ट्रेड, अ, इन्फोसिस में बन सकता है अगर आईटी सेक्टर कल को फर्दर वीक होता है तो, एक बार के लिए। बट मैं अभी आईटी सेक्टर में बाउंस बैक की मैं एक्सपेक्टेशन कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि आईटी सेक्टर में एक डबल बॉटम टाइप का स्ट्रक्चर जो है हमें देखने को मिल रहा है, तो इस चीज़ का हम ध्यान रखेंगे। वहीं पे एमएफएसएल की बात करूं तो इसने एक मेजर सपोर्ट को आज ब्रेक किया है, ठीक है, और उस ब्रेक भी देखोगे, ब्रेकडाउन भी देखोगे, बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल से ब्रेकडाउन दिया है, ठीक है। तो इसलिए मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि अगर यहाँ हमें फर्दर कंटिन्यूएशन मिलती है, यानी हो सकता है कल को एक बार रिट्रेसमेंट मिले, फर्दर कंटिन्यूएशन मिले, तो डेफिनेटली हम वन रेशो टू का ट्रेड यहाँ पे आराम से लेके चल सकते हैं। ध्यान रखना इसके अंदर स्टॉप लॉस अपना प्रॉपर लगा के रखना। क्यों? क्योंकि आज वन साइडेड मूव आया है, तो हो सकता है कि ये थोड़ा सा लो बनाने के बाद दोबारा अप साइड जो मूव आए वो भी वन साइडेड आ जाए, ठीक है। तो इसलिए अपने स्टॉप लॉस को प्रॉपर कैरी करेंगे, ठीक है। इक्विटी में स्टॉप लॉस हैंडल करना बहुत ईजी रहता है, बस आपको मैनुअली डालने है ना पोजीशन साइजिंग के अकॉर्डिंग। जो ऑप्शंस होते हैं उसमें प्रॉब्लम आती है थोड़ा सा स्टॉप लॉस को सेट करने में, ठीक है, वहाँ ऊपर नीचे होता रहता है, तो इस चीज़ का भी ज़रूर ज़रूर ध्यान रखेंगे। इन्फोसिस और एम एफ एस एल दोनों के अंदर शॉर्ट साइड की ट्रेड बन रही है, बट अपने स्टॉप लॉस को प्रॉपरली मेंटेन करके चलेंगे। अगर प्रॉफिटेबल ट्रेड जा रही है, वन रेशो वन चला गया, तो उसके बाद अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा देंगे ब्रेक इवन पे, ठीक है, ब्रेक इवन से थोड़ा सा प्रॉफिटेबल पे लगा देंगे, ठीक है, ताकि हिट भी हो। तो क्योंकि वन रेशो वन आपका चला गया था तो कुछ तो आपके हाथ में आए, बिल्कुल भी खाली ना आप जाओ, ठीक है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे। तो इसी के साथ आई होप आपको ये चीज़ें, ये जो कंसेप्ट्स हैं जो मैं बता रहा हूँ, ये आपको ज़रूर समझ आएंगे और आपको ज़रूर हेल्प कर रही होंगी। तो इसी के साथ दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो अगर ये कंटेंट अच्छा लग रहा है या फिर मेरी और वीडियोज़ काफ़ी अच्छी लगी हैं तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करना बनता है और शेयर ज़रूर किया करो। सपोर्ट की बहुत ज़रूरत होती है सबको, तो मुझे भी है, तो सपोर्ट करो दोस्तों। आगे बढ़ते हैं मिलके, इसी तरह मैं आपके लिए लाता रहूँगा अच्छी अच्छी वीडियोज़, अच्छे अच्छे स्टॉक्स और पूरी एनालिसिस, ठीक है, जो आपको हेल्प करती रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। My name is Sandeep, we are from Symfreen. जय हिंद।